सुप्रभात बच्चों। हिंदी कथा जगत के चर्चित व्यंग्यकार हरिशंकर परसाई जी द्वारा रचित बस की यात्रा व्यंग्यात्मक कहानी आज हम लोग पढ़ेंगे। पाठ आरंभ करने से पहले हम हरिशंकर परसाई जी के जीवन पर कुछ प्रकाश डालना चाहेंगे। हरिशंकर परसाई जी का जन्म 22 अगस्त 1924 ईस्वी को मध्य प्रदेश के इटारसी के पास जमानी नामक ग्राम में हुआ था। परसाई जी की प्रमुख कृतियाँ हैं प्रेमचंद के फटे जूते, हँसते हैं रोते हैं, तब की बात और थी, भूत के पाँव पीछे, ठिठुरता हुआ गणतंत्र आदि। अब हम लोग पाठ की ओर चलें। इसमें लेखक हरिशंकर परसाई ने बताया है कि भारतीय बसें किस प्रकार जर्जर स्थिति में है। उसका बहुत बड़ा कारण यहाँ की आर्थिक दुर्दशा, भ्रष्टाचार, खराब सड़कें हैं और लोगों की संकीर्ण सोच है। वे एक बार बस के द्वारा अपनी यात्रा करते हैं और किस तरह की परेशानियाँ इस यात्रा में आती हैं, इस सब का अनुभव इस रचना के द्वारा दर्शाया गया है। तो आइए पाठ का सार देखते हैं। लेखक व उसके मित्र कंपनी के काम से पन्ना गए। वापसी पर उन्हें जबलपुर से गाड़ी लेनी थी, जो सुबह उन्हें उनके घर पहुंचाती। उन्होंने पन्ना से सतना कंपनी की बस से जाना चाहा, क्योंकि सतना से गाड़ी अब यही बस दिला सकती थी और किसी बस का समय न था। इस बस की दशा अत्यधिक जर्जर थी। यह बिल्कुल एक बुजुर्ग की भांति थी। उसे देखकर ही ऐसा आभास होता था कि यह चलेगी भी कि नहीं। ऐसा लगता था कि यदि इस बस में बैठेंगे तो इसे कष्ट होगा। यह तो केवल पूजा के योग्य थी, इसमें कैसे बैठा जा सकता। जो लोग इन पाँचों मित्रों को बस में चढ़ाने आए थे, उनका मत था कि जो समझदार लोग होते हैं वे इस बस से सफ़र नहीं करते, क्योंकि इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। वे सभी इन मित्रों को इस प्रकार देख रहे थे जैसे अंतिम विदाई दे रहे थे। उन्हें लग रहा था कि इस धरती पर जो आया है उसे तो जाना ही है, अर्थात एक न एक दिन मृत्यु को वरण करना ही है, चाहे वह राजा हो, भिखारी हो या साधु। आदमी को आगे बढ़ने के लिए कोई कारण तो चाहिए। लेखक के डॉक्टर मित्र ने सभी डरे हुए मित्रों को दिलासा देने हेतु कहा कि डरो मत, यह तो अनुभवी बस है। नई बसों पर तो विश्वास करना भी कठिन है। यह तो हमें अपने बेटों की भांति प्यार से अपनी गोद में लेकर जाएगी। इसी बस में बस कंपनी का एक हिस्सेदार भी सफ़र कर रहा था। उसका मानना था कि यह बस अच्छी तरह चलेगी। जब लेखक और उसके मित्र बस में बैठे तो जाना कि बस की अंदरूनी हालत तो बाहरी दशा से भी अधिक खराब थी। खिड़कियों के काफ़ी शीशे तो थे ही नहीं और जो थे उनसे बचकर बैठने का प्रयास करना पड़ा। सीटें पूरी तरह से खस्ता हालात में थी। जैसे ही बस स्टार्ट हुई तो उसके इंजन ने सारी बस को ही हिला दिया। ऐसा प्रतीत होने लगा कि जैसे सारी बस ही इंजन हो। बच्चों, आगे की पढ़ाई हम नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। धन्यवाद बच्चों।